आज हम आपको References Tab के Research Block के अंतर्गत Search ऑप्शन की जानकारी दे रहे हैं। मान लीजिए आप कोई रिपोर्ट बना रहे हैं या फिर कोई डॉक्यूमेंट चेक कर रहे हैं और उसमें आपको किसी भी चीज़ की डिटेल देखनी है, चाहे वह कोई प्रसिद्ध व्यक्ति हो, स्थान हो, कोई नियम हो या फिर कोई वर्ड ही क्यों ना हो। ऐसे में यदि आप MS Word छोड़कर ऑनलाइन सर्च करते हैं तो कई बार लिखने या पढ़ने का फ्लो टूट जाता है, हम डिस्टर्ब होते हैं और इसमें काफ़ी समय लग जाता है। ऐसे में आप Search ऑप्शन की सहायता से आप Word में किसी भी चीज़ के बारे में वेब से पूरी जानकारी निकाल सकते हैं। चलिए आपको Search ऑप्शन का उपयोग बता देते हैं। Search ऑप्शन का यूज़ करने के लिए आप देखेंगे References Tab में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सर्च का। इस ऑप्शन को यूज़ करने के लिए मान लीजिए कि हम यहाँ पर microsoft से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन सर्च करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर microsoft को सिलेक्ट करेंगे और सर्च वाले ऑप्शन पर जाकर के यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सर्च वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे microsoft से रिलेटेड वेब पर जितना भी रिजल्ट होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाए, जिसमें सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर विकीपीडिया के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। microsoft से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। इसके नीचे जैसे हम स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे microsoft से रिलेटेड जितनी भी वेबसाइट्स हैं वो यहाँ पर आपके सामने रिप्रेजेंट हो रही हैं, जिसमें से आप किसी भी लिंक पर डायरेक्टली क्लिक करके वेब पेज को ओपन कर सकते हैं। मान लीजिए हमने इस वाले लिंक पर क्लिक किया तो आप देखेंगे यहाँ पर microsoft ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने रिप्रेजेंट हो गई है। आप डायरेक्टली यहाँ से किसी भी चीज़ के बारे में सर्च कर सकते हैं। इसके बाद हम इसे बेसिकली कैंसिल कर देते हैं। वापस अपने डॉक्यूमेंट पर आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारी कैटेगरीज दी गई हैं और इन कैटेगरीज में आप देखेंगे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि ऑल। ऑल का मतलब आप इसमें सभी चीज़ों को सर्च करना चाहते हैं microsoft से रिलेटेड। इसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन है उनमें से सभी चीज़ों को आप यहाँ पे सर्च करना चाहते हैं। अगर आप यहाँ पर वेब को सिलेक्ट करेंगे, वेब का मतलब है आपको यहाँ पर सभी वेबसाइट दिखाई देंगी। जिस भी वेबसाइट को आप यहाँ पर ओपन करना चाहते हैं डायरेक्टली आप वन क्लिक से उसको यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा मीडिया का। अगर आप यहाँ पर मीडिया को सिलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर केवल इमेजेस दिखाई देंगी। microsoft से रिलेटेड जितनी भी इमेजेस यहाँ पर होंगी वो सभी इमेजेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर हेल्प की बात करें तो microsoft से रिलेटेड हेल्प की जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी वेब पर वो सभी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिखाई देगी। इसी तरीके से अगर हम बात करें यहाँ पर फाइल्स की, तो फाइल पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे पूरे सिस्टम में microsoft से रिलेटेड जितनी भी फाइल्स हैं, चाहे वो MS Word की हो, चाहे वो एक्सेल की हो, चाहे वो पावर पॉइंट की हो, वो सभी फाइल्स आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगी।
यहाँ पर चाहें तो आप यहाँ पर जाकर के इसे फिल्टर भी कर सकते हैं। फिल्टर में जैसे आप ये चाहते हैं कि आपको केवल MS Word की फाइल देखनी है, बाकी कोई भी फाइल आपको नहीं चाहिए, तो यहाँ पर केवल आप MS Word को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने सिर्फ और सिर्फ MS Word की ये फाइल रिप्रेजेंट हो रही है। अगर आप यहाँ पर ऑल पे टिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर जितनी भी फाइलें दिखाई देंगी, जिस फाइल में भी हमने यहाँ पर microsoft का यूज़ किया होगा वो सभी फाइलें आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। इसी तरीके से नीचे की तरफ अगर हम बात करें यहाँ पर दिस फाइल की, तो दिस फाइल पे जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस फाइल में जितनी जगह पर हमने microsoft का यूज़ किया है, यानी Microsoft Word का हमने यहाँ पर यूज़ किया है, वो सभी वर्ड यहाँ पर आपको हाईलाइट होकर के दिखाई दे जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने सेम डॉक्यूमेंट में रहते हुए किसी भी वर्ड के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन आसानी से सर्च कर सकते हैं। अब इसके बाद मान लीजिए आप यहाँ पर फीचर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और उसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो वापस से आपका डायलॉग बॉक्स यहाँ पर ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने एक ड्रॉप डाउन एरो दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर नाउन भी रिप्रेजेंट करेगा, वर्ब भी रिप्रेजेंट करेगा, ऑरिजिन भी रिप्रेजेंट करेगा। इसी से रिलेटेड यहाँ पर जितने भी सेंटेंस होंगे वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, नाउन प्रोनाउन भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो बेसिकली ये जो ऑप्शन है ये बेसिकली एक ब्राउजर की तरीके से काम करता है। मान लीजिए आप गूगल को ओपन किए बिना आप यहाँ पर कुछ भी सर्च करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप MS Word में इस फीचर की मदद से आप डायरेक्टली किसी भी टेक्स्ट के बारे में या किसी भी वर्ड के बारे में आप आसानी से सर्च कर सकते हैं और उसकी वेबसाइट पर डायरेक्टली यहाँ से रिडायरेक्ट हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप MS Word में Research ऑप्शन के अंतर्गत Search ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।